संक्रमण से बचने के लिए लोग नए नए तरीके खोज रहे हैं। उज्जैन में हैंड वॉश के लिए हैंड फ्री जुगाड़ बनाया गया है। इससे बगैर हाथ लगाए ही लिक्विड निकलता है। बस हैंड वॉश करने वाले को पैडल का उपयोग करना होगा और बॉटल का लिक्विड हाथ में आते ही हैंड वॉश हो जाते हैं।
उज्जैन चामुंडा माता मंदिर चौराहे से गुजरने वाला हर व्यक्ति अपने हैंड्स जरूर वॉश कर रहा है। यहाँ पर जुगाड़ के घरेलू सामान से ऐसा प्रयास किया गया जो कि बेघर लोगों के लिए काफी उपयोगी साबित हो रहा है। उज्जैन के चामुंडा माता मंदिर चौराहा, Dewas gate railway station, Freeganj मजदूर चौराहा, घास मंडी चौराहे पर फुटपाथ पर जो रहते हैं वे लोग बिना लिक्विड या साबुन की बोतल को हाथ लगाए पैडल दबाने पर हैंड वॉश एवं पानी से हाथ धोकर साफ कर सकते हैं व संक्रमण से बचाव कर रहे हैं। अंकित चौबे ने बताया कि विभिन्न संस्थानों में यह हैंड वॉश सिस्टम कार्य कर सकेगा। इसमें कोई भी व्यक्ति पैडल दबाकर हाथ धो सकता है। इसमें एक बोतल में डेटॉल लिक्विड हैंड वॉश एवं दूसरी बोतल में पानी रखा गया है, जिसको दिन में दो बार ग्रुप द्वारा रिफिल किया जाएगा। इस जुगाड़ की लागत मात्र छियासठ रुपये आई है। इस जुगाड़ को मोंटी निगम, चीनू चौबे, रवि यादव, नीरज तिवारी, सोनू जैन, अर्पित चौहान, शुभम पांडे, आज़ाद चौरसिया, हेमंत जैन, करण सांखला, गणेश पवार एवं मुकेश दुबे आदि लोगों ने मिलकर लगाया है।
तो लगातार 22 तारीख से पूरे शहर के अंदर ज़रूरतमंद लोगों तक भोजन के रूप में, सैनिटाइज़र के रूप में, कपड़ों के रूप में हम लोग सेवा पहुँचा रहे थे। जैसा कि यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो लोग हैं, ये इनका घर नहीं है, ये फुटपाथ पर रहने वाले लोग हैं। तो इन लोगों को जब भोजन देते हैं तो ये भोजन बिना हाथ धोए जो ग्रहण कर लेते हैं। जैसा कि अभी आपको ज्ञात है, संक्रमण का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो हम लोगों ने एक नीट टीम ने एक जुगाड़ जमाई, एक लोकल जुगाड़। सिर्फ हमने आपने जैसे देखा होगा कि चार बाँस इकट्ठे किए, उस बाँस पे तीन बॉटल्स लगाई है। एक बॉटल में हमने डेटॉल का लिक्विड हैंड वॉश जो रहता है वो डाला है और दो बॉटल में पानी डाला है। तो जो भी लोग यहाँ पर आसपास रहने वाले लोग हैं, जब उनको भोजन देते हैं तो यहाँ पर हाथ धोने के लिए उनके पास ऐसी कोई व्यवस्था रहती नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सुलभ शौचालय है, लेकिन व्यक्ति अगर खुद संक्रमित है और बार बार अंदर बाहर करेगा तो संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। तो हमने एक ऐसा लीवर तैयार करा है कि जो अपने पैरों से एक्सीलेट करेगा पानी की बॉटल को, तो बॉटल बिना संक्रमित हुए हाथ धुल जाएगा, एक बॉटल से उसको हाथ में लिक्विड आ जाएगा और दूसरी और तीसरी बॉटल जो है उसे हाथ धो सकेगा। तो ऐसा प्रयास किया गया है कि लोगों को संक्रमण से बचाया जाए ज़्यादा से ज़्यादा, तो उसको लेकर need blood donation group द्वारा एक पहल करी गई है। अभी हम लोगों ने यहाँ पर एक यहाँ पर क्या है, एक मजदूर चौराहा है जो दूसरी जगह वो, और तीसरा रेलवे स्टेशन के सामने, क्योंकि ये जो जगह है यहाँ पर लोग अधिकतर सड़कों पर रहने वाले लोग हैं जिनके पास घर नहीं है, तो उनके लिए यहाँ पर अभी हम इनिशियली पहले चरण में हम लोग यहाँ पर तीन जगह पर कर रहे हैं।